अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर आज कोडरमा के जवाहर नवोदय विद्यालय में मुख्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने जवाहर नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय के बच्चों के साथ योग किया। योग प्रशिक्षकों के द्वारा विद्यालय परिसर में मंत्री अन्नपूर्णा देवी और स्कूली बच्चों को योगाभ्यास कराया गया। विभिन्न आसन और मुद्रा में मंत्री अन्नपूर्णा देवी समेत स्कूली बच्चों ने योग किया और योग से निरोग रहने की कला सीखी। स्कूली बच्चों के साथ योग करने के बाद केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा कि निरोग रहने के लिए सभी को प्रतिदिन योग करना चाहिए। योग करने से न सिर्फ अंदरूनी शक्ति मिलती है, बल्कि मन भी शांत रहता है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रयास से आज पूरा देश योग दिवस को एक जश्न के रूप में मना रहा है और निरोग रहने की कला सीख रहा है। उन्होंने कहा कि योग का प्रचलन सदियों से चला आ रहा है और आज पूरा विश्व इसका अनुसरण कर रहा है।
ये बहुत ही गर्व की बात है कि भारत के द्वारा, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आज योग दिवस मनाया जाता है। और योग से मन चित्त शांत रहता है और हर जगह आज के दिन में अगर आप देखें तो मेडिकल साइंस में भी योग की बहुत महत्ता बताई गई है। तो निश्चित रूप से इस विश्व अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में अब हर कोई इस ये नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मना रहे हैं। हर एक संस्थान में आप देखेंगे तो अब एक लगभग जगहों पे की एक सब्जेक्ट योग के रूप में, यानी बच्चों को योग सिखाते हैं उनको, ताकि हमारे बच्चे स्वस्थ रहें। जब स्वस्थ मन रहेगा तभी स्वस्थ वो सोचेंगे और तभी भारत के विकास के लिए वो काम करेंगे, भारत के विकसित भारत की ओर अग्रसर होंगे। तो इसलिए आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पे सबको शुभकामना देते हुए हर कोई हम योग को अपने जीवन में आत्मसात करें, रोज अपने दैनिक कार्यों में। तो अगर हम इसको आत्मसात करते हैं तो निश्चित रूप से हमें ऊर्जा मिलती है, नई ऊर्जा, नई ताजगी के साथ काम करने की क्षमता भी बढ़ती है।